आंगनबाड़ी मिड डे मील कर्मियों का हल्ला बोल, मुख्यमंत्री को सौंपा ज्ञापन, पदोन्नति के लिए 35 वर्ष आयु सीमा की शर्त हटाने की मांग उठाई। मजदूर और किसान संगठनों के महापड़ाव के दूसरे दिन रविवार को सीटू से संबंधित आंगनवाड़ी कार्यकर्ताओं और मिड डे मील कर्मचारियों ने सचिवालय के बाहर जोरदार धरना प्रदर्शन किया। प्रदेश भर से बड़ी संख्या में पहुँची महिलाओं ने ठंड की परवाह किए बिना पूरे दिन मांगों को लेकर नारेबाजी की। प्रदर्शन में प्रदर्शन के दौरान मुख्यमंत्री को मांग पत्र भी सौंपा गया। इस पर मुख्यमंत्री ने गंभीरता से विचार करने करके राहत देने का आश्वासन भी दिया है। सामाजिक न्याय एवं अधिकारिता मंत्री धनीराम शांडिल को भी मांगों से अवगत कराया गया। आंगनबाड़ी कार्यकर्ताओं की प्रमोशन के लिए 35 वर्ष की सीमा को खत्म करने, प्री प्राइमरी में आंगनवाड़ी कर्मियों की 100 फीसदी नियुक्ति करने, नियुक्ति में 45 वर्ष की शर्त खत्म करने, सुपरवाइजरों के पद भरने, न्यायालय के आदेशों पर कर्नाटक गुजरात की तर्ज पर ग्रेच्युटी देने, हरियाणा की तर्ज पर वेतन और वरिष्ठता का लाभ देने, पंजाब की तर्ज पर मेडिकल और छुट्टियाँ देने और सेवानिवृत्ति आयु पैंसठ वर्ष करने की मांग उठाई। मिड डे मील वर्करों को दो महीने से वेतन का भुगतान न होने, हरियाणा की तर्ज पर सात हज़ार रुपये वेतन देने, पंजाब सरकार की तर्ज पर दस के बजाय बारह महीने का वेतन देने और बीस से बारह से बीस दिन की छुट्टियाँ देने, मल्टी टास्क भर्ती में मिड डे मील कर्मियों को प्राथमिकता देने के अलावा पैंतालीसवें भारतीय श्रम सम्मेलन की सिफारिश के अनुसार मिड डे मील कर्मियों को मजदूर का दर्जा देकर नियमित करने की मांग उठाई। केंद्र सरकार की आंगनवाड़ी व मिड डे मील योजनाओं को कंपनियों के हवाले करने और मिड डे मील योजना का नाम बदलकर प्रधानमंत्री पोषण योजना करने का करने पर रोष जताया है। जनसभा को सीटू राष्ट्रीय सचिव डॉक्टर कश्मीर ठाकुर, प्रदेश अध्यक्ष विजय विजेंद्र मेहरा ने संबोधित किया।